हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं Indian Oil Corporation इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का स्टैंडअलोन रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स और रिजल्ट्स में करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में two two lakh twenty eight thousand one hundred sixteen crore rupees का कंपनी का टोटल यहाँ पर इनकम देखने को मिल जाता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम थोड़ी बहुत कम हुई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर एक्साइज ड्यूटी एंड अलग अलग कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर two lakh fifteen thousand nine hundred fifteen crore rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। कंपनी की इनकम यहाँ पर से थोड़ी सी कम हुई है, बाकी कंपनी के एक्सपेंसेस है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से कम हुए हैं, जो एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के एक्सपेंस बढ़े पर इनकम भी बढ़ी है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी ने ten thousand fifty eight point sixty nine crore rupees का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपेरिजन में कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में यहाँ पर तेजी आती हुई नजर आ जाती है। बहुत ही बढ़िया तेजी है कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में, ठीक है। बाकी इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो सेवन पॉइंट थ्री रुपीज़ का कंपनी का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट यहाँ पर अच्छा है और कंपनी की तरफ से तीन रुपये पर शेयर का डिविडेंड भी अनाउंसमेंट हुआ है, जिसकी record date and ex date company आने वाले एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर बता देगी, ठीक है। तो ओवरऑल यहाँ पर से इस कंपनी की तरफ से अच्छा रिजल्ट एंड अच्छा डिविडेंड का अनाउंसमेंट हुआ है। इन्वेस्टेड हो, होल्ड रख सकते हो, short term and medium term में एक अच्छी तेजी आ सकती है। बाकी यार इस कंपनी के शेयर को लॉन्ग टर्म के लिए कैरी फॉरवर्ड मत करना। ये था यहाँ पर मेरा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye, love, good bye. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.